बिहार पुलिस में सब-इंस्पेक्टर के एक हजार दो सौ पचहत्तर पदों पर ली गई परीक्षा का अंतिम परिणाम मंगलवार को जारी कर दिया गया, जिसमें आठ सौ बाईस पुरुष, चार सौ पचास महिला के साथ साथ इस बार तीन ट्रांसजेंडर अभ्यर्थियों का भी चयन हुआ. बिहार पुलिस में सिपाही के बाद अब पहली बार दरोगा के पद पर भी ट्रांसजेंडर अभ्यर्थी का चयन हुआ है. ये अभ्यर्थी अब ट्रेनिंग के बाद खाकी वर्दी पहनकर थानों में दरोगा बनकर अपनी ड्यूटी करते दिखेंगे. इन तीन ट्रांसजेंडरों में दो ट्रांसमैन और एक ट्रांसवुमेन शामिल है. पहली दरोगा ट्रांसवुमेन मानवी मधु कश्यप ने अपनी सफलता की खुशी जाहिर करते हुए यहां तक के सफर के बारे में बताया. उन्होंने सी एम नीतीश कुमार और पटना के गुरु रहमान को भी सफलता का क्रेडिट दिया. बता दें कि इस परीक्षा में ट्रांसजेंडर के लिए पचासी पॉइंट छह कट ऑफ नंबर रहा. बिहार पुलिस में अब तीन ट्रांसजेंडर रोनित झा, बंटी कुमार और मानवी मधु कश्यप दरोगा के रूप में अपनी सेवा देंगे. मानवी ने कहा कि सफलता के लिए मुख्यमंत्री रहमान सर, सुल्तान सर और अपने माता-पिता को धन्यवाद देना चाहती हूँ. उन्होंने बताया कि एक ट्रांसजेंडर के लिए यहाँ तक पहुँचना काफी कठिन होता है और ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ, लेकिन सबके सपोर्ट मिलने और हिम्मत मिलने से ही आज मैं यहाँ तक पहुँच पाई हूँ. इसके लिए मैं बेहद खुश हूँ. बता दें कि बिहार सरकार किन्नरों को नई दिशा देने की ओर काफी पहले से प्रयासरत है. सी एम नीतीश कुमार ने एक तरह से यह प्रयोग किया है जिससे किन्नरों को नई धारा से जोड़ा जाए और किन्नरों को लेकर लोगों की मानसिकता बदल सके. सरकार ने फैसला लिया कि किन्नरों को बिहार पुलिस से भी जोड़ दिया जाए. पहले सिपाही और अब दरोगा के पद पर भी किन्नर चयनित हुए हैं. बता दें कि कुछ साल पहले बिहार सरकार ने पटना हाईकोर्ट में एक शपथ पत्र दायर किया था, जिसमें बताया गया था कि पुलिस बहाली में ट्रांसजेंडरों को आरक्षण दिया गया है. सरकार की योजना है कि किन्नर समुदाय से एक एक दरोगा और चार चार सिपाही हर जिले में तैनात हो. किन्नरों को सामाजिक न्याय दिलाने की ओर सरकार का यह प्रयोग है. किन्नरों के लिए पुलिस विभाग में स्पेशल यूनिट होने की बात कोर्ट को बताई गई थी.
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।